दिवाली प्रक्रिया से गुजर रही कंपनी लैंको अमरकंटक पावर की नीलामी में रिलायंस इंडस्ट्रीज और अदानी समूह ने बोली नहीं लगाई। बुधवार को कंपनी की संपत्तियों के लिए नीलामी लगाई गई, लेकिन दोनों कंपनियों ने अपने को पीछे कर लिया। उन्होंने कहा कि बिक्री की प्रक्रिया में उल्लंघन किया गया है नियमों का, आईबीसी के जो नियम थे उनके तहत ये बिक्री नहीं की गई, इसलिए दोनों कंपनियों ने इससे अपने को पीछे कर लिया। ऐसा पहली बार होने की उम्मीद थी कि जब अंबानी और अदानी किसी एक कंपनी की संपत्ति खरीदने के लिए आमने सामने होते, लेकिन अब ये नहीं हो सका। लैंको अमरकंटक पावर की संपत्तियां खरीदने के लिए रिलायंस और अदानी के अलावा सिर्फ एक आवेदन और आया था, जो PFC और REC, जो दोनों सरकारी कंपनियां हैं, उनके कंसोर्शियम की तरफ से तैयार किया गया था। एक ये आवेदन और था। सर, एक तो ये कि अब क्या इस कंपनी को ये मिल जाएगी संपत्ति, पहली बात, तो दूसरी, इन दोनों कंपनियों ने पीछे क्यों हट गया, कौन से नियमों का उल्लंघन हो गया था?
स्पष्ट रूप से तो दोनों कंपनियों के आमने सामने ना आने की वजह पता नहीं है, लेकिन जिस नियम का सहारा लिया गया वो आईबीसी की एक प्रक्रिया है, जिसमें दोनों कंपनियों का मानना था कि आईबीसी के अंदर कोई चैलेंज मैकेनिज्म नहीं है जिसमें एक कंपनी की बोली को दूसरी दूसरी कंपनी की बोली चैलेंज कर सके या बोली लगा सके, ऐसा इनका मानना था। और इसलिए जब आज नीलामी हुई तो अडानी और अंबानी समूह, जिन्हें बिजली क्षेत्र में आमने सामने आने की संभावना बनती दिखाई दे रही थी, वो दोनों इससे अलग हट गए। अब अंततः फिर PFC और REC का मतलब पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन और रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉरपोरेशन जो कंपनियां हैं, उन दो उनके पास ये कंपनी जाएगी। इनके पास पहले से ही इकतालीस परसेंट कर्ज है इस कंपनी का आ, का और इनकी बोली तीन हज़ार करोड़ रुपए के आसपास है। एग्जैक्टली अगर हम कहें तो इनकी टीम, इस टीम ने, PFC REC की टीम ने तीन हज़ार बीस करोड़ रुपए का अपफ्रंट कैश पेमेंट ऑफर किया है अपनी इस बोली में, और ये लैंको अमरकंटक का करीब इकतालीस परसेंट डेट इसका इसके साथ लेकर चलते हैं। अब इस पूरी प्रक्रिया के बाद संभावना इस बात की थी कि शायद अडानी समूह करीब दो हज़ार नौ सौ पचास करोड़ रुपए ऑफर करने वाला था, जो संकेत मिल रहे हैं। रिलायंस इसके लिए दो हज़ार एक सौ तीन करोड़ रुपए ऑफर करने वाला था, और PFC और REC ने ने करीब पाँच हज़ार पाँच सौ इक्कीस करोड़ रुपए के के पेमेंट की बोली लगाई थी, ऐसी चर्चा थी, लेकिन अब अंततः ये PFC REC के पास जाएगी।